दोस्तों Scam 2003 series के लिए लीड एक्टर gagan dev riar ने 18 से 19 किलो वजन बढ़ाया था। तो हाल ही में इस पर खुलासा करते हुए गगन जी ने एक इंटरव्यू में कहा कि जब हंसा सर ने मुझे सीरीज के लिए कास्ट किया था तो उन्होंने कह दिया था कि तुम्हें अपना वजन बढ़ाना पड़ेगा। फिर मैंने तीन महीने में ग्यारह किलो वजन बढ़ाया था, लेकिन जब सीरीज के डायरेक्टर तुषार सर ने मुझे देखा तो उनके चेहरे पर मुझे देखकर खुशी नहीं दिख रही थी। उन्होंने कहा कि नहीं, इतने वजन से काम नहीं चलेगा, तुम्हें और ज्यादा वजन बढ़ाना पड़ेगा। फिर मैंने और सात से आठ किलो वजन बढ़ाया था, जो टोटल अठारह से उन्नीस किलो तक पहुंच गया था। इतने वजन को मेंटेन करना मेरे लिए चैलेंजिंग था। जब आप वजन बढ़ाते हो तो आपको इसका फायदा मिलता ही है। मुझे नेचुरल वॉक मिल गई थी, मैंने उसे एक्सेप्ट कर लिया था। मैंने उस ट्रांसफॉर्मेशन को कंट्रोल करने की कोशिश भी नहीं की। आगे गगन जी ने अपने डाइट प्लान पर यह कहा कि मेरे न्यूट्रिशनिस्ट प्रतीक ने बहुत मदद की थी, मुझे अपना पूरा डाइट प्लान बदलना पड़ा। प्रतीक ने मुझे बताया कि सुबह क्या खाना है और रात को क्या खाना है, वो सब चार्ट के रूप में तैयार कर देता था, जिसे मुझे फॉलो करना पड़ता था, जिसमें सुबह पाँच अंडों का आमलेट होता था और चार टोस्ट जो मक्खन से लोडेड होती थी। इसके बाद ग्यारह बजे मिल्क शेक पीता था, जिसमें ओटमील, बादाम, खजूर और आइसक्रीम मिले होते थे। दोपहर के लंच में चार पाँच रोटी के साथ बाउल भर के सब्जी होती थी। फिर शाम पाँच बजे वापस मुझे वो शेक पीना पड़ता। बाद में डिनर में वही सब्जी रोटियां खाता था। लास्ट में चार रसगुल्ले खाकर सो जाता था। मैं बिल्कुल भी फूडी नहीं हूँ, इसलिए मेरे लिए वजन बढ़ाना बहुत स्ट्रेसफुल था। मुझे वो वेट दो साल तक मेंटेन रखना था, जो मेरे लिए एक रिस्क भी था।